Hello everyone, welcome to my channel alpha knowledge box. इस वीडियो में मैं क्लास फिफ्थ मैथ के एक Annual Exam के question paper को डिस्कस करने वाली हूँ, जो mp board द्वारा दिया गया model question paper है। सभी question paper की तरह यहाँ भी 24 क्वेश्चंस हैं। All questions are compulsory. Question 1 to question 10 multiple choice question है। क्वेश्चन नंबर 11 से क्वेश्चन नंबर 20 तक शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं और क्वेश्चन नंबर 21 से क्वेश्चन नंबर 24 तक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं। Multiple choice questions. Question number 1, if raisins are reduced to one upon three of their weight when made from 1 kg grapes, then how much will be made from 12 kg of grapes? Question ये है कि 1 केजी ग्रेप्स से अगर किशमिश बनती है तो उसका वेट रिड्यूस होकर के वन अपान थ्री रह जाता है। अगर 12 केजी ग्रेप्स है तो कितनी किशमिश बनेगी? A 3 K G, B 4 K G, C 12 K G and D is 6 K G. अगर 1 के जी ग्रेप से किशमिश बनने पर उसका वेट घट करके रिड्यूस होकर के वन अपान थ्री हो जाता है तो 12 के जी ग्रेप से बनने वाली किशमिश होगी 12 into one upon three equal to twelve upon three और थ्री फोर सा ट्वेल्व, इसलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा 4 के जी, यानी 12 के जी ग्रेप से 4 के जी किशमिश या रेजिन्स बनेगी। Question number 2, the letter A of the English alphabet does not make a dash angle. यहाँ पर जो भी एंगल्स दिए हुए हैं उनमें से इंग्लिश का ए अल्फ़ाबेट कौन सा एंगल नहीं बनाता है। चलिए पहले इन एंगल्स के बारे में जान लेते हैं। अगर 90 डिग्री का एंगल है, जिस तरह से ये एंगल बना हुआ है, ये 90 डिग्री का एंगल है, इसे राइट एंगल बोलते हैं। अगर एंगल 90 डिग्री से कम है, छोटा है, तो उसे एक्यूट एंगल बोलते हैं। अगर एंगल 90 डिग्री से बड़ा है, ग्रेटर देन है, तो उसे ऑब्ट्यूज एंगल बोलते हैं। और अगर एंगल 180 डिग्री का है तो उसे स्ट्रेट एंगल बोलते हैं। अब इन एंगल्स को अल्फ़ाबेट में बने हुए एंगल से मैच करिए। यहाँ पर देखिए ये एंगल इस एंगल से मैच कर रहा है, यानी एक्यूट एंगल है। ये एंगल इस एंगल से मैच कर रहा है, यानी ऑब्ट्यूज एंगल है। और ये एंगल इस एंगल से मैच कर रहा है, यानी स्ट्रेट एंगल है। यहाँ पर राइट एंगल नहीं बन रहा है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा C, right angle. Question number 3, the appropriate area of the leaf given in the figure below is. इस फिगर में जो ये लीफ दी हुई है इसका अनुमानित क्षेत्रफल कितना है। यहाँ पर 1 बॉक्स इक्वल टू 1 स्क्वायर सेंटीमीटर है। अगर कवर एरिया इस तरह से हाफ से ज़्यादा है तो उसे 1 मान लिया जाता है। चलिए ये देख लेते हैं कि इस लीफ ने कितने बॉक्सेस को कवर करके रखा है। पहला बॉक्स ये बन रहा है, दूसरा बॉक्स ये है, अगर इस कवर एरिया को इस कवर एरिया से आपस में मिला दिया जाए तो एक बॉक्स यहाँ पर बन जाएगा। इसी तरह से अगर इस कवर एरिया को इस कवर एरिया से मिला दिया जाए तो एक बॉक्स यहाँ पर बन जाएगा। अभी कुछ कवर एरिया बाकी हैं, जैसे ये, यहाँ पर ये, ये वाला और ये और ये। अगर इन सबको आपस में मिला दिया जाए तो एक बॉक्स यहाँ से रेडी हो जाएगा। इस तरह से टोटल बॉक्स हो जाएंगे वन, टू, ये पूरा ब्लू वाला थ्री, येलो वाला फोर और ये छोटे एरिया जो थे ये मिलकर के फाइव, यानी टोटल यानी टोटल फाइव बॉक्सेस बन जाएंगे। इस तरह से इस लीफ के द्वारा कवर किया गया एरिया फाइव बॉक्सेस के इक्वल टू है और वन बॉक्स की वैल्यू है वन स्क्वायर सेंटीमीटर, इसलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा five square centimetre. Question number four, by looking at the grid of the picture given below tell how much part of the grid is shaded. यहाँ पर जो ग्रिड दी है यानी रो और कॉलम के फॉर्म में जो फिगर दिया हुआ है इसमें कितना पोर्शन शेडेड है। चलिए पहले इस ग्रिड के बॉक्सेस को काउंट कर लेते हैं। One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen and sixteen. इसे आप दूसरी तरह से भी काउंट कर सकते हैं। इधर देखिए वन, टू, थ्री और फोर और इधर भी वन, टू, थ्री एंड फोर, यानी अगर आप फोर इंटू फोर कर दें तो भी टोटल आ जाएगा सिक्सटीन। अब शेडेड पोर्शन देख लेते हैं। One, two, three, four, five, six, seven और एट, यानी हाफ पोर्शन इसका शेडेड है। इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं। टोटल बॉक्सेस हैं सिक्सटीन, उसमें से एट शेडेड है, यानी इसको जब आप कट करेंगे एट वन ज़ा एट और एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो वन अपान टू आ जाएगा, यानी हाफ पोर्शन आ जाएगा। इसलिए करेक्ट आंसर है A half. Question number five, the factorization of the number twelve are not included in the section, यानी A three, B four, C eight और डी सिक्स। इसमें से ट्वेल्व के फैक्टराइजेशन में कौन सा नंबर नहीं आता है? थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व होता है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व होता है, लेकिन एट से कोई भी नंबर मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है जिससे ट्वेल्व आए, यानी ये ट्वेल्व का फैक्टर नहीं है, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा एट ट्वेल्व के फैक्टराइजेशन में नहीं आता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पर फोर क्लॉक दी है, यहाँ पर ट्वेल्व है, यहाँ पर वन ओ क्लॉक है, यहाँ पर टू ओ क्लॉक है और यहाँ पर थ्री ओ क्लॉक है और उसके बाद ब्लैंक स्पेस है। The next sequence in this clock pattern will be, यानी यहाँ पर कौन सा नेक्स्ट पैटर्न होगा। फर्स्ट ऑप्शन में नाइन ओ क्लॉक है, सेकेंड ऑप्शन में इलेवन ओ क्लॉक है, थर्ड ऑप्शन में एट ओ क्लॉक है और लास्ट डी में फोर ओ क्लॉक है और यहाँ पर थ्री ओ क्लॉक है, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा D four o'clock. Question number eight, how many centimetre are there in one metre and seventy five centimetre. आपको यहाँ पे ये बताना है one metre and seventy five centimetre में कितने सेंटीमीटर होंगे। यहाँ पर ऑप्शंस हैं A one thousand seventy five centimetre, B one hundred seventy five centimetre, C one thousand seven hundred fifty centimetre and D is seventy five centimetre. सभी ऑप्शंस में यूनिट सेंटीमीटर में है। यहाँ पर सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर है लेकिन वन मीटर है, इसलिए इसे पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे। वन मीटर इक्वल टू होता है हंड्रेड सेंटीमीटर, इसलिए इस हंड्रेड को और सेवेंटी फाइव को आपस में ऐड करेंगे, जिससे आंसर आ जाएगा one hundred seventy five. Correct answer हो जाएगा B one hundred seventy five centimetre. Question number nine, what part of one rupees is twenty five पैसे। ट्वेंटी फाइव पैसे वन रुपये का कौन सा पार्ट है? A one upon four, B one upon three, C one upon two and D one upon five. अगर आप twenty five plus twenty five plus twenty five plus twenty five करें तो हंड्रेड आएगा, यानी हंड्रेड पैसे आएंगे और यहाँ पर हंड्रेड पैसे इक्वल टू वन रुपीज़ होता है, यानी फोर टाइम ट्वेंटी फाइव ऐड हो रहा है जब वन रुपीज़ बन रहा है, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा वन अपान फोर, यानी ट्वेंटी फाइव पैसे वन रुपीज़ का फोर्थ पार्ट है। Question number ten, when dividing the number twenty one by what the remainder will be one, यानी ट्वेंटी वन को किस नंबर से डिवाइड करने पर वन रिमाइंडर बचेगा। अगर ट्वेंटी वन को टू से डिवाइड करें तो टू टेन सा ट्वेंटी होता है और वन बचेगा। फोर से डिवाइड करें तो टू फाइव सा ट्वेंटी होता है, वन बचेगा। फाइव से डिवाइड करें तो फाइव फोर सा ट्वेंटी होता है, यहाँ पर भी वन बचेगा, यानी सभी में वन रिमाइंडर बच रहा है, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा D all of the above. Short answer type question, question number eleven से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक। Question number eleven, solve forty three into sixty two, sixty two को फोर्टी थ्री से मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पर आपको लॉन्ग मेथड का यूज़ करना है क्योंकि सिक्सटी टू एंड फोर्टी थ्री की टेबल आपको लर्न नहीं होगी। इसके लिए टू को इस पूरे नंबर से मल्टीप्लाई करना है और उसके बाद सिक्स को इस पूरे नंबर से मल्टीप्लाई करना है। टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा और टू फोर ज़ा एट हो जाएगा। अब सिक्स से मल्टीप्लाई करने से पहले फर्स्ट डिजिट के नीचे आपको ज़ीरो या क्रॉस का साइन लगाना है।
सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन की यहाँ पर एट लिखेंगे, वन कैरी हो जाएगा। सिक्स फोर ज़ा twenty four plus one twenty five हो जाएगा। अब जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो आंसर हो जाएगा आपका two thousand six hundred sixty six. Question number 12, select the letter of the English alphabet in which a right angle can be formed. English के ऐसे अल्फ़ाबेट्स को सेलेक्ट करिए जिसमें राइट एंगल फॉर्म हो सकता हो। ऐसे अल्फ़ाबेट्स जिसमें राइट एंगल बन सकता है वो हैं E, F, H, L and T. चलिए ये देख लेते हैं अल्फ़ाबेट्स में कहाँ पर राइट एंगल बन रहा है। राइट एंगल मीन्स 90 डिग्री का एंगल। अगर आप यहाँ पर देखें तो 90 डिग्री का यानी राइट एंगल बन रहा है। इधर से देखें तो यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर राइट एंगल बन रहा है। इसी तरह से यहाँ पर राइट एंगल बन रहा है, इधर से राइट एंगल बन रहा है और इधर से राइट एंगल बन रहा है। इसी तरह से एच में यहाँ पर, यहाँ पर, इधर और इधर, यहाँ, यहाँ, यहाँ और यहाँ सभी जगह राइट एंगल बन रहा है। एल में यहाँ पर राइट एंगल बन रहा है। टी में दो राइट एंगल बन रहे हैं, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। इस तरह से solution में आप लिखेंगे the letters of the English alphabet are E, F, H, L, T respectively, a right angle can be formed. Question number 13, how many zeros are there in the numbers 1 crore. 1 crore में कितने ज़ीरो होते हैं? सबसे पहले आपको इस तरह से 1 करोड़ लिख लेना है। उसके बाद इसके प्लेसेस को काउंट करिए, 1, 10, 100, 1000, 10,000, लैक्स, 10 लैक्स और 1 करोड़। इन ज़ीरोस को आप काउंट करिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, इसलिए आंसर हो जाएगा number of zeros equal to 7। इसी तरह से अगर करोड़्स की जगह आपसे लैक्स पूछा जाए तो आप यहाँ पर 5 आंसर लिखेंगे, क्योंकि लैक्स में 5 ज़ीरोस होते हैं। Question number 14, what will be the total rupees including 8 अठन्नी। अगर आप 8 अठन्नीस को मिलाते हैं तो टोटल कितने रुपीस बनेंगे? इसको आपको स्टेप बाय स्टेप कैलकुलेट करना है। सबसे पहले ये देखते हैं कि 8 अठन्नी कितने पैसे के बराबर होती है। 1 अठन्नी इक्वल टू होता है 50 पैसे और यहाँ पर 8 अठन्नी है, इसलिए 8 अठन्नी इक्वल टू हो जाएगा 50 इंटू एट इक्वल टू 400 पैसे। यहाँ पर टोटल रुपीज़ बताना है, इसलिए 400 पैसे को रुपीज़ में कन्वर्ट करेंगे। इसलिए ये जानेंगे कि 1 रुपीज़ में कितने पैसे होते हैं या 1 रुपीज़ इक्वल टू कितने पैसे। तो 1 रुपीज़ इक्वल टू होते हैं 100 पैसे और यहाँ पे टोटल आया था 400 पैसे। 400 को रुपीज़ में लिखने के लिए 400 को 100 से डिवाइड करेंगे। 100 फोर सा 400 यानी 4 आंसर आ रहा है जो कि रुपीज़ में है। आपका आंसर हो जाएगा 4 रुपीज़ यानी 8 अठन्नी इक्वल टू हो जाएगा टोटल रुपीज़ 4।
Question number 15, a field was divided into 12 equal parts, out of which two fourth part were sown with paddy. How many parts will you have to shed if sown through the picture? Solution आप लिखेंगे टू फोर्थ ऑफ ट्वेल्व यानी second quarter of twelve equal to twelve into two upon four. Two को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करने पर ट्वेंटी फोर आ जाएगा और नीचे फोर, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, यानी आंसर आपका हो जाएगा सिक्स पार्ट्स। जो बच्चे हिंदी मीडियम के हैं वो यहाँ से पूरा solution देख सकते हैं। Question number 16, how many triangle surfaces are there in the figure given below. इस फिगर में कितनी ट्राईएंगल सरफेसेस हैं ये आपको बताना है। यहाँ पर फोर ट्राईएंगल सरफेसेस है। यहाँ पर ये सरफेस है, दूसरी ये सरफेस है, तीसरी ये सरफेस है और लास्ट फोर्थ ये सरफेस है, यानी यहाँ पर टोटल फोर सरफेसेस हैं। solution, solution आप लिखेंगे, looking at the figure it is known that it is in the shape of a pyramid and it has four triangle faces. Answer is equal to four. यहाँ पर क्वेश्चन का हिंदी में solution लिखा हुआ है जो कि हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए है। Question number 17, write the next two letter of the following patterns of the English alphabet. Pattern है A Z B Y C X D W. इस पैटर्न को कैसे बनाया गया है चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर ए को लास्ट अल्फ़ाबेट जेड से मैच किया गया है, बी को वाई से, सी को एक्स से और डी को डब्ल्यू से, इसलिए नेक्स्ट आने वाला पैटर्न हो जाएगा डी के बाद यहाँ पर ई और डब्ल्यू के पहले we. Solution आप लिखेंगे, in the above pattern we see that the order of the beginning letters and the last letter have been combined. Next in line would be E V. Answer is E V. और क्वेश्चन नंबर 17 का हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए ये आंसर है। Question number 18, write any three common multiples of the number 10 and 15। 10 के मल्टीपल्स हैं 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110 और इसी तरह से आगे भी। 15 के मल्टीपल हैं 15, 30, 45, 60, 75, 90, 105, 120 और आगे भी। इस तरह से दोनों नंबर के मल्टीपल लिखने के बाद आपको ये देखना है कि दोनों में कौन से मल्टीपल कॉमन है। यहाँ पर 10 है, इधर 10 नहीं है, ये 20, इधर 20 नहीं है, 30, यहाँ पर 30 है, यानी ये दोनों कॉमन मल्टीपल्स हैं। अगला है 40, यहाँ पर 40 नहीं है। नेक्स्ट है 50, इधर 50 नहीं है। अगला है 60, यहाँ पर भी 60 है। इस तरह से इसे क्लोज कर लीजिए। अगला है 70, इधर 70 नहीं है। नेक्स्ट है 80, इधर 80 नहीं है। नेक्स्ट है 90 और इधर भी है 90। इस तरह से 1, 2 एंड 3 कॉमन मल्टीपल्स मिल चुके हैं। आप लिखेंगे the common multiples of the above are 30, 60 and 90। Answer is 30, 60 and 90। ये हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए solution है। Question number 19, how many rupees will be there in 4 10 rupees and 2 50 rupees. अगर आपके पास 4 10 के रुपीज़ हैं और 2 फिफ्टीज़ के रुपीज़ हैं तो आपके पास टोटल कितने रुपीज़ होंगे। solution आप लिखेंगे 4 10 notes equal to 4 into 10। 4 notes हैं 10 के, 10 को 4 से मल्टीप्लाई करने पर 40 आ जाएगा, यानी 40 नोट्स हो गए। 2 50 notes equal to 2 into 50, यानी 2 नोट्स हैं 50 के, 50 को 2 से मल्टीप्लाई करने पर 100 आएगा, यानी 100 नोट्स हो गए। अब इन दोनों को आपको ऐड करना है, 40 प्लस 100 इक्वल टू 140, यानी टोटल रुपीज़ हो जाएंगे rupees 140। Question number 20, in a clock if the minute hand is at 11 and the hour hand is at 3, then what angle will be formed between the two hands. अगर एक क्लॉक में मिनट का हैंड 11 पर है और आवर का हैंड 3 पर है तो एंगल कौन सा बनेगा? ये एंगल बनेगा ऑब्ट्यूज एंगल, क्योंकि अगर यहाँ पर एंगल बनता तो ये 90 डिग्री होता और राइट एंगल बनता, ये 90 डिग्री से बड़ा एंगल बन रहा है, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा obtuse angle. Long answer type questions, question number 11 से question number 20। Question number 11, find the sum of the days of the month having 31 days in the year. 1 year यानी 12 मंथ में जिन भी मंथ में 31 डेज आते हैं उनके डेज को सम करना है। पहले उन मंथ्स को देख लेते हैं, उसके बाद उसके नंबर को ऐड करेंगे। फर्स्ट मंथ 31 डेज़ का होता है, मार्च 31 डेज़ का होता है, मई 31 डेज़ का, जुलाई 31 डेज़ की, अगस्त 31 डेज़ का, अक्टूबर 31 डेज़ का, दिसंबर 31 डेज़ का। इस तरह से 1 2 3 4 5 6 7 मंथ ऐसे हैं जो कि 31 डेज़ के होते हैं, इसलिए 31 को 7 से मल्टीप्लाई करने पर 217 आएगा। आंसर हो जाएगा 217 डेज़। ये आंसर हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए। Question number 22, the length of a room is 20 feet and the width is 12 feet, then what will be its perimeter. Suppose इस तरह से रेक्टेंगुलर फॉर्म में एक रूम है जिसकी लेंथ है 20 फीट और विड्थ है 12 फीट। आप solution लिखेंगे length is equal to 20 feet, length of both the side 20 into two equal to 40, यानी इसकी और इसकी लेंथ 40 हो गई। Width equal to 12 feet, width of both the side यानी इधर की और इधर की साइड की विड्थ हो गई 12 इंटू 2 यानी 24 फीट। इन दोनों को जब आप ऐड करेंगे तो आंसर आ जाएगा 64 फीट, यानी पेरीमीटर हो जाएगा 64 फीट।
इसको फार्मूला के थ्रू भी कैलकुलेट कर सकते हैं। पेरीमीटर का फार्मूला हो जाएगा P equal to two into L plus B, यानी two into length into breadth. यहाँ पर लेंथ है ट्वेंटी फीट और ब्रेड्थ है ट्वेल्व फीट, इसलिए हो जाएगा two into twenty plus twelve. Twenty और ट्वेल्व को प्लस करने पर थर्टी टू आएगा। Thirty two into two equal to हो जाएगा सिक्सटी फोर, इसलिए करेक्ट आंसर आ जाएगा sixty four feet. Question number twenty two का ये हिंदी में solution है। Question number twenty three, complete the table by looking at the picture given below. यहाँ पर जो पिक्चर दी हुई है इसे आपको कंप्लीट करना है। यहाँ पर आपको दी हुई पिक्चर्स को बहुत अच्छी तरह से ऑब्जर्व करना है और ये बताना है कि इसमें राइट एंगल बन रहा है, राइट एंगल से बड़ा एंगल बन रहा है या फिर राइट एंगल से छोटा एंगल बन रहा है। पहला देखिए, यहाँ पर राइट एंगल से छोटा एंगल बन रहा है, इसलिए आप इस तरह से टिक कर देंगे उसके सामने। दूसरे में यहाँ पर भी राइट एंगल से छोटा एंगल बन रहा है, इसलिए इसके सामने यहाँ पर टिक करिए। थर्ड में यहाँ पर भी राइट एंगल से छोटा एंगल बन रहा है, इसलिए यहाँ पर टिक करिए। यहाँ पर फोर्थ में राइट एंगल से बड़ा एंगल बन रहा है, इसलिए यहाँ पर टिक करिए। इसमें राइट एंगल बन रहा है, इसलिए राइट एंगल वाले कॉलम में टिक करिए। इस वाले में ये कोन है, ये भी राइट एंगल से छोटा एंगल बन रहा है, इसलिए यहाँ पर टिक करिए। इसमें यहाँ पर एंगल दिया हुआ है, यानी इस वाले एरिया में एंगल बताना है। यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, यानी राइट एंगल बन रहा है, और इस वाले में 90 डिग्री से बड़ा एंगल बन रहा है, यानी यहाँ पर आप टिक करेंगे। इस तरह से फर्स्ट फिगर में राइट एंगल से छोटा है, इसलिए यहाँ पर टिक लगा हुआ है। सेकेंड में लेस देन राइट एंगल, यानी यहाँ पर टिक लगाएंगे। थर्ड में लेस देन राइट एंगल, यहाँ पर टिक लगेगा। फोर्थ में मोर देन राइट एंगल, यहाँ पर टिक लगेगा। फिफ्थ में राइट एंगल, ये एक राइट एंगल है, यहाँ पर टिक लगेगा। सिक्स में इस कोन में लेस देन राइट एंगल, यानी यहाँ पर टिक लगेगा, और इस पेंसिल में यहाँ पर एंगल बन रहा है, इसलिए राइट एंगल यहाँ पर टिक लगेगा, और इसमें राइट एंगल से बड़ा एंगल बन रहा है, मोर देन राइट एंगल, यानी यहाँ पर टिक लगेगा। इस तरह से आपको इस क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। यहाँ पर इन सारी फिगर्स का ऑब्जर्वेशन हिंदी में लिखा हुआ है। Question number 24, this is the last question of the paper. The measurement of Renuka's room is as follow. Length is 6 centimetre and width is 5 centimetre. Renuka के रूम की measurement 6 centimetre and 5 centimetre है। How many square tiles of size 10 centimetre are to be installed in his room? यानी अगर इस तरह की कोई टाइल्स है जिसकी साइड्स दोनों साइड 10 सेंटीमीटर है, यानी स्क्वायर में है, तो कितनी टाइल्स उसके रूम में लगेंगी। solution आपको स्टेप बाय स्टेप लिखना है। solution आप लिखेंगे measurement of the room equal to length equal to 6 metre और विड्थ इक्वल टू 5 मीटर। यहाँ पर रूम की लेंथ 6 मीटर है और विड्थ 5 मीटर है, यानी रूम एक रेक्टेंगुलर फॉर्म में है।
और रेक्टेंगल के एरिया का फार्मूला होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, इसलिए सिक्स इंटू फाइव करने पर आंसर आएगा थर्टी स्क्वायर मीटर। यानी इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर एरिया निकल आएगा थर्टी स्क्वायर मीटर। यहाँ पर दोनों यूनिट सेम थी, लेकिन अब आपको इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा क्योंकि टाइल सेंटीमीटर में है। Converting metre to centimetre, one metre equal to hundred centimetre, इसलिए थर्टी मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे। Thirty into hundred equal to three thousand square centimetre. अब एरिया निकालेंगे, area of tiles equal to ten into ten यानी hundred square metre. Total number of tiles हो जाएंगी थ्री थाउजेंड डिवाइडेड बाई हंड्रेड यानी थर्टी टाइल्स। यहाँ पर इन दोनों को डिवाइड करें या फिर इनकी ज़ीरोज़ को कट कर दें, दो ज़ीरोज़ इस तरह से कट हो जाएंगी। वन थर्टी ज़ा थर्टी, इसलिए आंसर हो जाएगा थर्टी टाइल्स। यहाँ पर पूरा आंसर हिंदी में लिखा हुआ है, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए। This is the end of video. Thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।